दोस्तों आज दो बहुत बड़े काम हो रहे हैं एक कि यहाँ पे जो प्राइवेट सेक्टर पावर प्लांट था पानसो चालिस मेगवाट का वो प्राइवेट सेक्टर का पावर प्लांट आज पंजाब सरकार उसको ले रही है पंजाब के नाम उसको समर्पित कर रही है और दूसरा बड़ा काम हो रहा है उसका नाम जीवी के पावर प्लांट था जीवी के थर्मल पावर प्लांट उसे श्री गुरूर अमरदास जी महराज के नाम से समर्पित किया जा रहा है ये दूसरा आज बड़ा बहुत बड़ा काम हो रहा एक जोरदार ताली बजा दीजिए सब लोग इस बात के लिए श्री गुरु अमर्दाज जी महराज का आशिरवाद रहेगा तो ये प्लांट भी तरक्की करेगा पूरा पंजाब भी तरक्की करेगा सब लोगों की तरक्की होगी आज ये साफ हो गया कि इमानदार सरकार क्या होती है और बेइमान सरकार क्या होती है बेइमान सरकार होती है जो सरकार बनने के बाद जितने सरकारी महकमें हैं LIC बेच देती है, एरपोर्ट बेच देती है, समुद्र पोर्ट बेच देती है, खाने बेच देती है, बिजली कमपनियां बेच देती है, और सस्ते में ओने पोने भाव में अपने दोस्तों को रिष्टेदारों को बेच देती है। आज पंजाब के अंदर उल्टा काम हुआ है पहली बार 75 साल में एक प्राइवेट प्लांट सरकार ने खरीदा है और वो भी सस्ते में खरीदा है आज ये प्रावर प्लांट अगर नया बनाया जाए तो साड़े पाँच हजार करोड रुपे का पावर प्लांट बनेगा ये अगर हमारी नियत खराब होती तो ये साड़े पाँच हजार करोड का प्लांट हम दस हजार करोड में खरीदे और उस पार्टी से थोड़े से पैसे अपनी पार्टी के लिए अपने घर के लिए ले ले लेते लेकिन हमारी नियत साफ है साड़े पाँच हजार करोड का प्ल प्लान्ट हमने ग्यारा सो करोड में खरीदा है हमने लगबख चवालिस सो साड़े चार हजार करोड रुपे पंजाब के लोगों के बचा लिए दूसरी बात यह पावर प्लान्ट अभी तक घाटे में चल रहा था अभी पूरी प्लानिंग करी अफसरों के साथ इंजीनियरों के साथ बैठके अब यह प्लान्ट फाइदे में चलेगा सरकार में आने के बाद फाइदे में चलेगा तीसरी बात अभी ये पावर प्लांट महंगी बिजली बना रहा था बहुत महंगी बिजली बना रहा था अभी ये सस्ती बिजली बनाएगा आपके घर की बिजली तो फ्री है किस-किस की बिजली फ्री है हाथ खड़ा करके सब लोग बताओ किस की बिजली फ्री है सब की बिजली फ्री कर दी पंजाब के अंदर सब की बिजली आपकी बिजली फ्री है अब दुकान वालों को, व्यापारियों को, उद्योग पतियों को उनको भी सस्ती बिजली देना शुरू करेंगे जब ये पावर प्लंड अब ये चालू हो गया तो दोस्तों आज बहुत बड़ा दिन है ये साफ हो गया कि इमानदार सरकार कौन सी है और बेइमान सरकार कौन सी है